कि अभी कांग्रेस संसरी अदल के देटा ने यहां पर आस्वस्थ किया था कि हमको इस बुद्दे को उठाने की इजाज़त दी जाए मैं जरूर सफा पक्षी सर्फ से जो भी जवाब देगा उसकी बात को हम सुनेगे लेकिन उन्हों ने यहां पर वादा खिलाफी की है जो क तंत्रका होता है परसपर विश्वाव लेकिन मैं समझता हूं कि आज जो बात नहोंने आप के समख्च कही है कि नहीं मैं सुनूंगा आज नहोंने हमारी बात यहां नहीं सुनी है और वाकाउट इस समय किया है मैं समझता हूं दूसरी चीज़ जहां तक हमारे प्रधानमंत बोधी जी के वीच बाक्षित हुई थी लेकिन हमारे विरेश मंत्री सी जैसंकर प्षाज जी ने स्टेटमेंट देते समय यह पूरी तरह से अध्यक्ष बोधैस पस्ट कर दिया कहा कि कास्वीर के बुद्वे पर राष्टपती टॉम्ट के साथ कोई बाक्षित नहीं हुई ह मैं समझता हूं कि इसके अथंटिक स्टेटमेंट और किछी दूसरे का नहीं हो तकता इसलिए मैं स्वरवाधिक अथंटिक स्टेटमेंट से जैसंकर प्षाज जी का मानता हूं क्योंकि जिस समय मोधी जी और मिस्टर ट्रम्ड के बीच बाक्षित हो रही थी तो स्ट्रेम ह हमारे विदेशमंत्री से जैसंकर प्षाजित उसमें वहुत्यूद से और मैं यह भी अध्यक्ष्म होदे मैं यह भी इस पश्ट करना चाहता हूं यह भी अस्पष्ट करना चाहता हूँ कि कास्वीर के सवाल पर किसी की बध्धता स्वीकार करने का कोई प्रस्ण ही नहीं खड़ा होता क्योंकि हम इस सचाई को जानते हैं कि यह निश्चित रूप से सिमला सम्झोते की मंसा के सर्वता बिपरीत होगा इसलिए किसी की बध्धता को स्वीकार करने का कोई और चित नहीं यह भाद तो अपनी जगह पर अध्यक्ष्ट मोदे लेकि मैं यह भी अस्पष्ट कर देना चाहता हूँ कास्मीर के सवाल पर हम इसलिए भी किसी की मध्धता स्वीकार नहीं करेंगे क्योंकि हमारे यह राष्टी स्वाभिमान का प्रस्ट में अध्यक्ष्ट मोदे हम सब कुछ स्वीकार कर सकते हैं हम सब कीछ से समझोता कर सकते हैं लेकिन किसी भी सूरत में अपने राष्टी स्वाभिमान के साथ समझोता नहीं कर सकते काफ्वीर ल lub JAMU काफ्वीर पर भी बात करना क्याता हूं